जेहिंद, सबसे पहले तो मैं सलाम करना जाते हूँ उन सभी लोगों को, जो एक बार फिर हमारे सम्विधान को बचाने, इस देश के जो मूल आदर्श हैं उन्हें बचाने, इस देश में आपसी भाईचारे को बचाने, आज दोबारा सडकों पर उत्रे हैं। इस देश में खासकर जो सत्तारूड दल हैं उनके द्वारा, बहुत कोशिश की गई कि ये जो एंटी-CAA और एंटी-NRC और अब एंटी-NPR ये नया जानवर आया है बाइद विए, हमारे बीच में, NPR, इन्होंने का नर्सी नहीं होगा, पता चला है, NPR नामा को चुरू हो गया है, जो बेस है, इस पूरे स्कीम का, बहुत कोशिश की गई ये दिखाने की, कि जो ये शांती-पून विरोध हैं, ये सिर्फ मुसल्मान कर रहे हैं, क्योंकि ये उन्हों मुसल्मान तो होते ही, ऐसे उन्हें हर चीज से दिक्कत होती है, आज इतने सारे लोगों को यहां देखकर, जो हर अलग तपके से आए हैं, अलग वर्ग से आए हैं, अलग समुदाय से आए हैं, मैं बार-बार ये कहती हूँ, खासकर जो स्टूडेंट्स, आप सभी को सलामा, हम सब जो यहां पर हैं, हम यह दिखो हैं, कि यह जो विरोध हैं, CAA, NRC, NPR का, यह सिर्फ मुसलमानों की दिक्कत नहीं है, यह हर हिंदुस्तानी की दिक्कत है, हर उस सच्चे हिंदुस्तानी की जिसे अपने सम्विधान पर विश्वास है, हम जो हमारे सम्विधान का आदर करते हैं, हम जो गांध एक ताकनारा हो जाए तोगास दोग आगास दोग आगास दोग